नमस्कारम एवरीवन, सभी का स्वागत है चैनल में। दोस्तों, कोई व्यक्ति बार बार यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में Bhairavi Raksha के लिए वीडियो बनाने के लिए बोल रहे थे। Bhairavi Raksha मेरे पास नहीं है, मैंने नहीं पहना है। मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने Bhairavi Raksha पहना है और मुझे Bhairavi Raksha के बारे में कुछ चीज़ें मालूम है, वो मैं इस वीडियो में शेयर करूंगा। जितना मैंने लोगों का एक्सपीरियंस सुना है वो सब चीज़ मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो Bhairavi Raksha एक कॉन्सिक्रेटेड कॉपर का ब्रेसलेट टाइप, बहुत बड़ा है लेकिन वो उसका साइज़ कुछ इतना रहता है, हाथ में पहनने के लिए होता है वो। और उस पर Ling Bhairavi Devi का पेंडेंट टाइप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके अंदर ये कॉन्सिक्रेटेड होता है और रस विद्या से ये बनाया जाता है, तो यानी इसके अंदर मरकरी प्रेजेंट होगा। तो जो मरकरी होता है वो मरकरी हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारी इम्यूनिटी या हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। जो तुलसी के पत्ते होते हैं उसमें भी मरकरी होता है, तो आप समझ पा रहे हो कि मरकरी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारी बॉडी के लिए। और ये भी कहा जाता है कि धरती का जो अमृत है ना, धरती से निकलने वाला अमृत जो है वो मरकरी ही होता है। तो मरकरी आपकी बॉडी में टच रहेगा तो आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ेगी, ठीक है। और साथ ही साथ वो कॉन्सिक्रेटेड है, जिस प्रकार से हम लोग अभय सूत्र पहनते हैं ना, तो इसी का थोड़ा और पावरफुल वर्जन अगर आप कहो तो वो Bhairavi Raksha है। तो जिन लोगों की तबीयत ख़राब होती है या जिन लोगों को हम कह सकते हैं कि नज़र लगना या चीज़ों का इम्पैक्ट, निगेटिव चीज़ों का इम्पैक्ट उन पे जल्दी पड़ना, अगर आप इन चीज़ों से जूझ रहे हैं तो आप Bhairavi Raksha कवच पहन सकते हैं। लेकिन आपने कवच तो पहना है, बट अगर आपको देवी की कृपा प्राप्त करनी है तो आपको देवी साधना करनी चाहिए। और मरकरी के अपने फ़ायदे हैं, बिल्कुल उनके अपने फ़ायदे हैं, परंतु देवी साधना जब आप करने लगोगे तो चीज़ें फिर किसी और तरीके से काम करने लगेंगी। देवी साधना के ऊपर मैं डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ दोस्तों। बहुत टाइम से देवी का वीडियो नहीं बना रहा था, अपने आप ही यहाँ पर देवी साधना के बारे में जिक्र हो ही गया। तो जो भी Bhairavi Raksha पहनना चाहता है, मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आप देवी साधना करने लगो तो जो भी चीज़ आपने देवी से रिलेटेड अपने शरीर में धारण करी है, चाहे वो अभय सूत्र हो, चाहे वो फिर पेंडेंट हो या रक्षा कवच हो, ये इसकी पावर अलग तरीके से होगी, फिर ये अलग लेवल पर काम करने लगेगा। मैं ये बात बहुत ज़्यादा श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ। तो अगर आप उसको अगर आप एक डिवाइस की तरह पहन रहे हो ना, टूल की तरह, ठीक है, लेकिन अगर आप देवी से जुड़ने के लिए एफर्ट करने लगोगे ना, तो फिर ये चीज़ें फिर अलग तरीके से काम करेंगी। करनी ही है, क्योंकि देवी एक लाइफ फोर्स है और अगर आप साधना करोगे तो आप उस फोर्स से जुड़ोगे जो इस पूरी क्रिएशन में जिसकी वजह से मोशन हो रहा है, वही है सब कुछ। तो साधना करना स्टार्ट करो, आप सोर्स से ही कनेक्ट हो जाओगे तो फिर इसकी ज़रूरत ठीक है, इसकी ज़रूरत है, क्योंकि इसके अंदर मरकरी भी है जो आपके लिए, आपकी बॉडी के लिए अच्छा है। परंतु जब आप, जब आपके ऊपर ग्रेस काम करने लगेगी ना, तो फिर चीज़ें का, चीज़ें फिर किसी और तरीके से होने लगेंगी। और जो लोग ब्रेस ये पहनना नहीं, ब-, Bhairavi Raksha नहीं पहनना चाहते क्योंकि उसका साइज़ काफ़ी बड़ा रहता है, तो लोगों को थोड़ा अजीब सा लगता है कि यार क्या पहन रहा हूँ मैं ये। तो आप Ling Bhairavi Devi pendant order कर सकते हो, मरकरी वाला, जो सत्तावन सौ रुपये के आस, सत्तावन सौ रुपये के आसपास का आता है, फिफ्टी सेवन हंड्रेड का, उसमें भी मरकरी है। हालांकि आपको साइट पे लिखा हुआ नहीं मिलेगा, लेकिन उसमें है। अगर आप ये पेंडेंट पहनोगे, जो लोग ज़्यादा बीमार पड़ते हैं, जिन्हें जुकाम, खांसी, बुखार ये सब बहुत आसानी से हो जाता है, तो आप लोगों को मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आप ये वाला पेंडेंट ऑर्डर करके ये पेंडेंट पहन सकते हैं। जैसा कि मैंने अभी इस वीडियो में आपको बताया कि तुलसी में भी मरकरी होता है, आप डेली बेसिस पे तुलसी के पत्ते कंज्यूम कर सकते हो, चबाने नहीं है, सीधे घूंट लेने हैं। तो sadhguru ये भी बताते हैं कि अगर आपकी बॉडी में, बॉडी के साथ कांटेक्ट में मरकरी रहेगा तो बॉडी अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से मरकरी एब्जॉर्ब करती रहेगी। हमने, हमारे Indian Culture में आप देखना कि लोग सोने के कुंडल पहनते हैं या सिल्वर के कुंडल पहनते हैं, गले में सोना पहना करते थे। बताऊँ क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी ये सब चीज़ें एब्जॉर्ब करती है, ये हमारी बॉडी को, बॉडी को इसकी ज़रूरत होती है, इसलिए ये सारी चीज़ें हम पहन रहे हैं, इनके साथ टच में आ रहे हैं। हम प्लास्टिक की चीज़ें नहीं पहनना चाहते क्योंकि हमारी बॉडी प्लास्टिक भी एब्जॉर्ब कर सकती है। हम सोना इसलिए पहन रहे हैं क्योंकि हमारी बॉडी सोना एब्जॉर्ब करेगी। कानों में छेद करवा के सोने का ही क्यों पहन रहे हैं? कुछ रीज़न होगा ना उसके पीछे। आपकी जन्म पत्री देख के पंडित जी बताते हैं कि आपको सोना खपेगा या तांबा खपेगा या चांदी खपेगी, क्योंकि वो आपकी बॉडी पे जो प्लैनेट्स का इफेक्ट है वो देख कर, आपकी बॉडी के कंपोजिशन को देख कर कुछ एलिमेंट आपकी बॉडी के लिए जो अच्छा है वो आपको सजेस्ट कर रहे हैं।
तो ये जो पेंडेंट है जिसमें फिफ्टी सेवन हंड्रेड वाला, वो आप पहन सकते हो। जिनके पास पैसे हैं वो लोग खरीद सकते हैं, जिनके पास नहीं है तो उनके लिए मैंने ऑल्टरनेटिव बता दिया है। Bhairavi Raksha लगभग लगभग कितने हज़ार रुपए के आसपास है, आप वो ऑर्डर कर सकते हैं। परंतु जो भी चीज़ आप देवी के अपने शरीर में धारण कर रहे हैं, उसके साथ साथ आप देवी साधना ज़रूर ज़रूर करें। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। I hope कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ जानकारी मिली होगी। और Bhairavi Raksha अगर आप मंगाना चाहते हैं, आपके मन में इच्छा है तो निसंकोच मंगाएं, बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मिलेंगे फिर आपसे अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के ऊपर। वीडियो चाहते हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताइएगा, उस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कारम, धन्यवाद।